समाचारों में आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज दिल्ली में प्रगति मैदान के भारत मंडपम में अखिल भारतीय शिक्षा समागम का शुभारंभ किया। ये कार्यक्रम राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 लागू होने की तीसरी वर्षगांठ के अवसर पर आयोजित किया जा रहा है। इसका उद्देश्य युवाओं को बुनियादी मानवीय मूल्यों से जुड़ाव के साथ भविष्य की चुनौतियों से निपटने के लिए तैयार करना है। इन तीन वर्षों के दौरान विद्यालय, उच्च और कौशल शिक्षा के क्षेत्रों में क्रांतिकारी बदलाव हुए हैं। कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री ने पीएम श्री योजना के तहत निधि की पहली किस्त भी जारी की। प्रधानमंत्री ने 12 भारतीय भाषाओं में अनूदित शिक्षा और कौशल पाठ्यक्रमों की पुस्तकों का विमोचन भी किया। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने कहा कि शिक्षा के लिए संवाद जरूरी है और शिक्षा ही है जिसमें देश को सफल बनाने की ताकत है। शिक्षा में देश का भाग्य बदलने की ताकत होती है। उन्होंने कहा कि क्षेत्रीय भाषाओं में शिक्षा देने की शुरुआत की जा रही है। ये सामाजिक समानता का भी पड़ाव है।
अब पूरे देश में सीबीएसई स्कूलों में एक तरह का पाठ्यक्रम होगा। इसके लिए एनसीईआरटी नई पाठ्यपुस्तकें तैयार कर रही है। तीसरी से बारहवीं कक्षाओं तक लगभग 130 विषयों की नई किताबें आ रही है। और मुझे खुशी है कि क्योंकि अब शिक्षा क्षेत्रीय भाषाओं में भी दी जानी है, इसलिए पुस्तकें 22 भारतीय भाषाओं में होगी। साथियों, युवाओं को उनकी प्रतिभा की जगह उनकी भाषा के आधार पर जज किया जाना उनके साथ सबसे बड़ा अन्याय है। मातृभाषा में पढ़ाई होने से भारत के युवा टैलेंट के साथ अब असली न्याय की शुरुआत होने जा रही है।